हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपको Quadratic equation के discriminant के बारे में बताऊंगा। दी शर्त दिया गया है कि discriminant अगर जीरो होता है तो उसका मान क्या-क्या हो सकता है। तो x का मान वास्तविक भी हो सकता है, परिमेय भी हो सकता है, समान भी हो सकता है और उनका सिर्फ केवल एक ही हल होगा और अल्फा बराबर बीटा होगा। अगर discriminant लेस देन जीरो है यानी वो निगेटिव है, यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं कि रूट अंडर निगेटिव में आ रहा है, तो x का मान जो होगा अवास्तविक होगा, अपरिमेय होगा, असमान होगा और उनका कोई भी सोल्यूशन नहीं होगा। तीसरा कंडीशन है, अगर discriminant तीन डी से ज़्यादा है, जीरो से ज़्यादा है, यानी कोई भी पॉजिटिव नंबर है, तो उसका दो कंडीशन होता है। एक में यदि डी अगर पूर्ण वर्ग हो, जैसे चार सोलह नौ हो, तो उनका रूट आसानी से निकल जाएगा और उसका x का मान होगा वास्तविक, परिमेय, असमान तथा दो ठो सोल्यूशन होगा। दूसरा कंडीशन ये है कि डी अगर पूर्ण वर्ग ना हो, जैसे तीन पाँच सात आ जाए, तो उसका रूट हम लोग नहीं निकाल पाएंगे, जिससे क्या होगा, मान तो वास्तविक होगा लेकिन वो अपरिमेय होगा, असमान होगा और इसका दो सोल्यूशन होगा।